बूर्णिंग फ्रेंट्स स्वागत है आपका फिर से माता सावित्र किचन में आज मैं बनाने जा रही हूं चाट पापड़ी जिसके लिए देखिए मैंने पहले से ले लिया है हाफ कटोरी मैदा है और यह हाफ कटोरी आटा यह दुनों को मिक्स करके हम बनाएंगे इसको देखिए मैंने मिक्स कर लिया है और इसको मॉयन करेंगे पहले फ्रेंट्स मेन इसका ये एए कि पापड़ी बनाने के लिए पापड़ी खसता होनी चाहिए जिसके लिए हम मॉयन लगांगे यह देखिए मॉयन लगा रहे हैं कि देखिए फ्रेंट्स यह मोयन हमारा देखिया से बाइंड हो रहा है इसका मतलब मोयन बहुत बढ़िया हुआ है अब क्या करेंगे इसमें हम थोड़ा सा एक पिंच अजवाइन डाल देंगे यह थोड़ा फ्लेवर देगा अगर आपकी इच्छा तो आप डालिए नहीं मैंने आटा गून लिया है अब इसको हम थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि इसका घी जो है थोड़ा सेट हो जाए बढ़ियां से और हाड़ी आटा गूनना है ज्यादा सौफ्ट नेग लगाना है देखिए फ्रेंट्स इसको मैंने फ्रिज से निकाल ल इसकी फीकनेस थोड़ी रखनी है अब इस फ्रेंट्स फिर मैं इस वर्तन से इसको काट रही हूं अब जैसा बढ़ा चाह है वैसा काट लिएगा एसे करेंगे घूस्पाप्रना प्रेंट्स यह में रहो गया है पापड़ी अब इसको क्या acontece अब इसको तल लेते हैं देखिए मैंने गैस पर कड़ाई रख लिए इसमें मेरा तेल भी गरम हो गया है अब इसको तल लेते हैं यह फ्लेम हाई रखनी है कि इसको डाल देता है कि अब तल लेए अब यह पर्ण्स पापड़ी मेरी खस्ता भी होनी चाहिए तभी पापड़ी का मज़ाएंगा और एसे उपने बाकिकी थ्लिवी टल लेंगा देखें यह मेरी पापडी ट्यार भी प्लेट कर लेते हैं प्रपड़ी चाट के नाम से तो सब के मुंहें पानी आजाता है यह पापड़ी चाट है इसको खा के मन खुस हो जाएगा अब इसको खटा मीठा तीखा कैसा भी बना सकते हैं जैसे आपकी इच्छा इसकी उपर फ्रेंट्स देखिए प्याज डाल लेती हूं मैं थोड़ा थोड़ा प्याज मैंने बारिक पाट लिए थोटे छोटे इस पर हम थोड़ा चने रख लेते हैं इसके उपर यह मैंने धनिया पुदिना मिट्स की चट्नी बनाई है इसको डाल लेते हैं जिससे थोड़ा पीखा हो जाएगा और चट्पटा देखें फिर इसके उपर हम दही डाल लेते हैं और इसके उपर यह सेव डाल लेते हैं देखें फ्रेंट्स यह कितना दिखने में प्यारा लग रहा है और खाने में उठना ही टेस्टी होगा फ्रेंट्स इसे बना के आप घर में ट्राय जरूर कीजिएगा मेरे कमेंट सेक्षन में लिखके बताएगा कैसा लगा आपको अगर कोई कमी भी होगी तो भी मुझको लिखके बताएगा ताकि मैं अपने वीडियो को और रेसेपी को सुधार सको और फ्रेंट्स अगर आप मेरे इस वीडियो में नए हैं फ्रेंट्स अगर आप मेरे इस चैनल पे नए हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बि बहुत बहुत धन्यवाद